हैं। देखिए, जैसे कोई भी बैटरी है, वो हमारा लिथियम हो चाहे लेड एसिड हो, कोई भी बैटरी हो, उसमें दो टर्मिनल होते हैं, एक होता है प्लस और एक होता है माइनस। ठीक है, ये निगेटिव, ये सॉरी, ये निगेटिव और ये पॉजिटिव होता है, धन और ऋण। इस दो टर्मिनल के द्वारा हम इसे चार्ज करते हैं और इसी दो टर्मिनल के द्वारा इसे हम डिस्चार्ज भी करते हैं। यानी हम एक बैंक के रूप में इसमें एनर्जी स्टोर करते हैं। एनर्जी को स्टोर करने के लिए सबसे पहले क्या ज़रूरत होता है, यहाँ पे करंट की ज़रूरत होती है। करंट क्या होता है, जैसे ये डीसी है तो डीसी मतलब हुआ डायरेक्ट करंट। अब इस पॉजिटिव नेगेटिव के कंसेप्ट को समझने के लिए हम सबसे पहले समझते हैं कि कोई भी मान लीजिए हमारा एसी है, एसी में देखिए एक साइकिल होता है, एक साइकिल में एक हाफ साइकिल होता है नेगेटिव, एक हाफ साइकिल होता है पॉजिटिव। और ये जो साइकिल है, साइकिल में जो धारा है यानी जो करंट है वो एक ही है, यानी ऊर्जा एनर्जी एक ही है, सिर्फ उसका दिशा चेंज होता है यानी डायरेक्शन चेंज हो जाता है, धारा वही रहता है। तो यहाँ पर देखेंगे पहले ये जो करंट है, ये जो धारा है, ये ऊपर से यहाँ पर आई तो ये हो गया हमारा पॉजिटिव। फिर यही धारा नीचे यहाँ से यहाँ जाएगी तो ये हो गया माइनस निगेटिव। ठीक है, तो ये जैसे ये फेज़ हो गया, ये न्यूट्रल हो गया। अब इसी में से जो है ये हमारा जैसे एसी है, एसी क्या हुआ, अल्टरनेटिंग करंट, यानी लगातार उसमें धारा परिवर्तन हो रहा है। डीसी क्या हुआ, डायरेक्ट, डायरेक्ट करंट, यानी डायरेक्ट करंट एक ही दिशा में जो है धारा बह रही है। तो दोनों दिशाओं को डाइवर्ट करने के लिए, अलग-अलग करने के लिए, डिवाइड करने के लिए इसमें एक साइकिल इधर हो जाएगा, वो हो जाएगा यहाँ से यहाँ के लिए, और ये नीचे वाली साइकिल हो जाएगी यहाँ से यहाँ के लिए। ये एनोड है और ये कैथोड है। अब कैथोड पे हमारा ये जैसे ये साइकिल आएगी तो ये यहाँ पे चला आएगा, और ये उस समय जब यहाँ पे पॉजिटिव है तो यहाँ पे इस डायरेक्शन में ये निगेटिव होगा, यानी ये न्यूट्रल होगा। तो ये धारा उस समय यहाँ से यहाँ पे आएगी। यानी एक साइकिल में क्या होता है, एक ही साइकिल में प्लस और माइनस दोनों होते हैं, यानी नेगेटिव और पॉजिटिव दोनों होते हैं। वो कैसे होता है, क्योंकि कोई भी बैटरी इसी साइकिल के द्वारा इस बैटरी की लाइफ और इस बैटरी की बैकअप और इस बैटरी की चार्जिंग टाइम सब उसी पे डिपेंड होता है, साइकिल पे। ठीक है, कि कितने साइकिल हम डिस्चार्ज किए, कितने साइकिल हम चार्ज किए और कितने साइकिल यूज किए, हम रोज़ कितना साइकिल को यूज करते हैं, यानी डिस्चार्जिंग करते हैं और चार्ज करते हैं। इस पे हमारी बैटरी की लाइफ भी डिपेंड होती है, वो कोई भी बैटरी हो, चाहे लिथियम हो चाहे Lead Acid Battery हो। लेकिन हम एक बेसिक जो फंडामेंटल है उसे हम थोड़ा सा आपको क्लियर करके समझाते हैं। फिर आगे हम इसका S M P S charger, M P P T, P W M, जो, जो भी मेथड है किसी भी बैटरी को चार्ज करने का, चाहे पैनल से, चाहे इलेक्ट्रिसिटी से, ग्रिड से, या कोई भी आर्टिफिशियल करंट जो हम एस एम पी एस के द्वारा बनाते हैं उसके, यानी सब मिला के इसके फंडामेंटल को समझेंगे तो हमको बहुत सारे कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे जो इस समय लोग उसमें गोल गोल घूम रहे हैं, वो चीज़ें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। और एक बात है कि इसमें देखिए कोई भी बैटरी हो उसमें सेल होते हैं। वो लिथियम का अगर बैटरी होगा तो उसके इंटरनल भी कई सेल लगे होंगे, अगर वो लेड एसिड का बैटरी होगा तो भी उसके अंदर सेल लगे होंगे, ठीक है। एक होता है मेंटेनेंस फ्री होता है, जैसे लिथियम में कोई भी मेंटेनेंस की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन Lead Acid Battery है अगर तो उसमें मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है और उसे जो है समय समय पे उसके पानी जो उसमें वाटर है उसको यानी जो डिस्टिल वाटर पड़ते हैं उसको देखना पड़ता है। अगर वो किसी कंडीशन में उसमें वाटर ख़त्म हो गए हैं, मेंटेनेंस आप नहीं दे पाए तो भी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाता है। क्यों देखिए मैंने कल जो वीडियो अपलोड किया था उसी सिस्टम को समझाने के लिए आज मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ, जिसमें देखिए एक transformer है जो ये बारह जीरो बारह का transformer है और ये यूज होता है स्क्वायर वेव इन्वर्टर में। और इसको हमने जो है 24 वोल्ट के लिए कल जो वीडियो में दिखाए थे कि इसमें अगर हम ये बीच वाला कनेक्शन छोड़ के और ये, ये वाला और ये वाला, यानी ये वाला लूप और ये वाला लूप यूज करते हैं तो इसमें जो कंप्लीट हमारा voltage होता है वो हमारा करीब 20 वोल्ट 18 वोल्ट जो भी कंप्लीट होता है वो होता है तैयार, यानी रेडी। लेकिन उससे अगर हमको 24 वोल्ट की बैटरी मतलब चार्ज करना है तो वो चीज़ें हमारा 24 वोल्ट तक भी अगर रहेगा यहाँ पे तो भी चार्ज नहीं होगा, क्योंकि 24 से अधिक voltage होगा यानी 30 वोल्ट 31 वोल्ट तभी जाके जो है बैटरी को हम चार्जिंग पोजीशन में या उसके एम्पियर को हम देख सकते हैं और उसे चार्ज कर सकते हैं। तो उसी मेथड को हम यहाँ पे कुछ ऐसा सिस्टम था उसे हम करके यहाँ पर देख रहे थे। तो उस समय हमने यहाँ पर देखा एक कैपेसिटर यूज करके जो 140 ऐसे कुछ एम एफ डी का था, जो 440 वोल्ट का यहाँ पर हमने लगाया और जो 24 वोल्ट के जगह पे 31 वोल्ट यहाँ पे हमको आउटपुट मिला जो कि ब्रिज के द्वारा। और ये ब्रिज रेक्टिफायर हमने जो है दो यूज़ किया है और इसको अभी और अधिक एम्पियर पे थोड़ा सा उसको देख रहे थे करके, तो इसके लिए मैंने इसको बना कर रखा था पहले से, फिर हमने जो है इस पर ये चेक करने के लिए यूज़ किया है, ठीक है, इसी जगह पे। तो ये जो दोनों वायर हैं ये हमारा जो है प्लस और माइनस के रूप में है, कलर एक ही है लेकिन प्लस और माइनस का है। लेकिन यहाँ पे जो दो सप्लाई दी जाती है दो लूप के द्वारा, यहाँ पे इसका और इसका जो है इन कराया जाता है। अब इसमें है कि जैसे ये transformer है कि 10 एम्पियर यहाँ पर देता है, लेकिन जो एक कैपेसिटर लगाया जाता है तो यहाँ पर 2 या 3 एम्पियर आपको मिलेगा 240 230 वोल्ट एसी पे इनपुट पे। अभी यहाँ पर हमने इसको यहाँ इसको यहाँ पर लगा कर नहीं देखा है, सिर्फ यहाँ पर देखे तो उसी समय वीडियो बना दिए, क्योंकि इसमें हमको देखने को ये मिला कि इसकी जो सप्लाई है, अगर 24 वोल्ट के जगह पे कैसे 5 वोल्ट बढ़ा दिया जा, बढ़ा मतलब इससे बढ़ गया है, क्योंकि ये जो इसमें हमारी बूस्टिंग की सिस्टम हुई तो उसको हम यहाँ पे समझाने के लिए ये वीडियो बनाए थे कल वाला कि ये कैपेसिटर जो इसमें पाँच वोल्ट बढ़ा दे रहा है और पाँच वोल्ट बढ़ा देने का जो रीज़न है कि जैसे यहाँ पे कोई भी स्विचिंग डिवाइसेस नहीं है या कोई भी डायरेक्ट एसी नहीं है। अब यहाँ पे इस कैपेसिटर के द्वारा इसमें जो है जो बूस्टिंग हो रही है वोल्टेज की, वो इस मेथड से हो रही है। इसके वैल्यू के अनुसार जो इसमें करंट की चार्जिंग और डिस्चार्जिंग होती है और उसी चार्जिंग और डिस्चार्जिंग के द्वारा जो एक्स्ट्रा मैग्नेट बनता है वही वोल्टेज जो है इसमें प्लस हो जाता है। यानी जैसे 24 वोल्ट है, अगर 6 वोल्ट का यहाँ पे इस कैपेसिटर के द्वारा चार्जिंग डिस्चार्जिंग हुआ और उसके द्वारा जो मैग्नेट फील्ड एक्स्ट्रा बना तो वही चीज़ें इसमें बढ़ जाता है। ठीक है, वही बढ़ के जो है हमारा टोटल 30 वोल्ट 31 वोल्ट कंप्लीट यहाँ हो जाता है। उससे हम बड़े आराम से इसकी जो है चार्जिंग 24 वोल्ट की डबल बैटरी की जो है चेक कर सकते हैं। जैसे सोलर वो क्या नाम है, सोलर पैनल के जगह पे जैसे पाँच एम्पेयर का करंट निकलता है तो उसी मेथड को मैं यहाँ पर करके देख रहा था। अब इसको हम S M P S supply से भी जो है बड़े आराम से चेक कर सकते हैं, डायरेक्ट जो है दस एम्पेयर देकर या पाँच एम्पेयर देकर। वो चीज़ें फिक्स थी, लेकिन अगर मल्टी आपको कोई चीज़ टेस्टिंग करना है कि यहीं पे हम बारह वोल्ट को भी चेक कर लें, यहीं पे हम जो है चौबीस वोल्ट को भी चेक कर लें, यानी बैटरी के जो वोल्टेजेज हैं उसको दोनों को मैनेज करने के लिए हमने एक transformer पे ये थोड़ा सा रिसर्च किया था। तो यही आप लोगों के साथ इस चीज़ को शेयर किए थे, जैसे कि कुछ लोगों को समझ में नहीं आया था तो यहाँ पर दिखा दें कि जैसे ही अगर हम एम सी बी यहाँ पे डायरेक्ट कर देते हैं तो ये कैपेसिटर बंद हो जाता है। अब ये कैपेसिटर का काम बंद हो जाएगा तो ये डायरेक्ट जो एसी की सप्लाई है डायरेक्ट यहाँ पे इंटर हो जाएगी न्यूट्रल और फेज के बीच में। तो ये न्यूट्रल और फेज के रूप में यहाँ पे इंटर होगी 220 की सप्लाई, तो यहाँ तुरंत जो है एम्पेयर बढ़ जाएगा, ठीक है, लेकिन voltage कम हो जाएगा। 12 वोल्ट के लिए ठीक है, लेकिन यहाँ पे 24 वोल्ट के लिए प्रॉब्लम होगा। तो यही सब थोड़ा सा ये प्रयोग करके देख रहे थे, तो आप लोगों के साथ इस चीज़ को शेयर किए, क्योंकि इसमें ये हमको देखना था कि एक्स्ट्रा बिना किसी उससे इसमें किस मेथड से इसमें voltage इंक्रीज होते हैं। तो एक ये छोटा सा प्रयोग था जो आप लोगों के साथ शेयर किए।